हलो सुटेंट सीमती मोहरी देवित आपडिया कन्या महाविदाली की इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत हैं आज के जो अपना टॉपिक है वो है एक्जैंपल ओफ कन्वर्जेंट्स प्रिविएश वीडियो में अपने कन्वर्जेंट्स के बारे में डि रिवर्जेंट्स के लिए जो फॉर्मुलास रिखा था उस फॉर्मुले को मैं यहां पर लएते हूं ओला भाना पीन प्वियक्ष प्र थहां मैं यहां पर एसको लिखते हैं इसके लाव पीन की जो वैली होता है मतलब यह जो है वो N1 Convergent है यानि N1 अभी शरख यहां पे होता है P N की जो value है वो होगी यहां पे कितनी होगी देखिए A N P N-1 P N-2 यह होती है P N की value ठीक है और Q N की जो value है वो यहां पे क्या होगी देखिए Q N की जो value है वो होगी A N Q N-1 और Q N-2 सेम ही होती है A N यहां पे P की जगर Q होजाता यह value यहां पे define होती है ठीक है clear है यह चीज़ अब देखिए P N बटा Q N से यहां पे define हो गया अब देखिए पहला अभी सरक यहां पे जो अपने एक्जाम्पल है उस एक्जाम्पल से अपन यहां पे discuss करते है एक्जाम्पल यहां पर अपने को given है कि 2 प्लस एक बटा 5 प्लस एक बटा एक प्लस एक बटा दो प्लस एक बटा नो प्लस एक बटा तीन प्लस ठीक है इस तरह से यह कोई अपने को यहां पे जो value है वो अपने को यहां पर given है ठीक है और इसके लिए अपने को उत्तर उतर अभी शरक देखे उत्तर उत्तर अभी शरक का मतलब होता है successive convergent इंग्लीश में अपने define करना चाहें तो successive convergent जो है वो किस तरह से find out कर सकते हैं उसको अपने यहां पर देखेंगे तो सबसे पहले यहां पर अपने जो values given है उनको यहां पर अपने निकलेते हैं देखिए a1 की value अपने पास कितनी है a1 है 1 sorry 2 a2 है 5 a3 है 1 a4 है 2 a5 है 9 और a6 है 3 यह values अपने को यहां पर given है 6 values जो है यहां पर अपने को given है अब देखिए प्रथम जो अभिसरक होता है वो क्या होता है प्रथम अभिसरक यानि अपने यहां पर one one की बात करेंगे तब आपन तब आपन क्या लिखेंगे यहां पर यहां पर जो value लिखी जाएगी वो क्या लिखी जाएगी देखिए प्रतिम अभी सरक के अंदर जो पहली जो वैल्यू होती हैने प्रतिम सरक के बराबर भी जानते क्या है आपने को यहां पर 2 अपने लिख ना P1 और Q1 P1 यहां पे 2 है और P2 यहां पे 2 है और Q1 यहां पे कितना है 1 है ठीक है यह values अपने वह आगे चाहिए होगी इसलिए मैं यहां पे लिख रही हूँ ठीक है अब यहां पे निकालेंगे अपन P2 की value पीटू की value जो है उसको यहां पर अपने निकालेंगे तो पीटू देगे क्या होता है पीटू होता है वीतिया अभी सरक दूसरा जो अभी सरक है वो उसको अपन कैसे लिखने हैं वीतिया अभी सरक को एक सोरी एवन प्लेस एक बटा एटू यही तो लिखते हैं एवन की value कितनी है 2 है और एटू की value कितनी है 5 है तो रखो और निकालेंगे तो अपने पास आएगा 11 बटा 5 ठीक है तो इस condition में p2 हो जाएगा 11 और q2 हो जाएगा 5 इस तरह से अपने यह दोनों जो प्रथम और दूइतिया अभी सरक जो है वो अपन easily यहां पर निकाल जकते हैं अब अब जो है वो अपन formula लिखते हैं उसको यहां पर use करते हुए है आगे के जो है अभी सरक है वो अपन यहां पर easily find out करेंगे तो आगे के जो अभी सरक है उनको अपन कैसे find out कर देखिए a3 जो होगा अपने यहां पर formula देखा था sorry p3 तो p3 होगा a3 pn-1 n-1 यानि p2 plus n-2 यानि p1 p2 और p1 इन दोनों की value जो है वो यहां पर use ली जाएगी ठीक है अब a3 की value कितनी थी अपने 1 थी p2 की value अपने 11 आई और p1 की value अपने पास कितनी थी यहां पर 2 थी तो उसको लिख देते हैं तो यहां से अपना कितना आज़ेगा 13 यहां पर आज़ेगा इसी तरह से अपन q3 भी यहां पर निकाल लेंगे तो q3 beautiful a3 q2 stereoty कितना थाником और q1 जो है वो कितना था 1 था अब ना तो यहाँ पे यह आ जाएगा 6 ठीक है तो तो तीसरा अभिसरक होगा त्रीती अभिसरक उसको अपन कैसे लगेंगे p3 बटा q3 p3 बटा q3 तो कितना आ जाएगा 13 बटे 6 यहाँ पे define हो जाएगा easily ठीक है यह value यहाँ पर आ जाएगी ठीक है अब इसी तरह से अपन चोथा अभिसरक निकालेंगे तो देखिए चोथा अभिसरक किसे निकलेगा चोथा पांच वाच छटा जितने तक अपने को given है जैसे a6 तक given है तो अपन 6 तक यह अभिसरक यहाँ पे अभिसरक निकालेंगे तो देखिए a4 sorry p4 चतूर्थ अभिसरक चतूर्थ अभिसरक तो इसके अंदर देखिए अब नहीं क्या होगा चोथा अभिसरक इसमें होगा p4 is equals 2 होगा a4 q3 a4 p3 plus p2 यह हो जाएगा अब a4 की value यहाँ पर अपने को कितनी given है a4 की value given है 2 और p3 की value आई अपने 11 और p2 की value अपने पास में कितनी थी और sorry p3 की value अपने यहाँ पर 13 आई है और p2 की value यहाँ पर अपने given थी 11 ठीक है अपने निकाली थी 11 निकाली थी तो अब देखिए यहाँ पर जब इनका addition और multiplication होगा addition होगा तो आजाएगा 37 यह आजाएगी किस की value p4 की value आप q4 निकालेंगे तो वही सें a4 q3 plus q2 यह आजाएगा अब a3 q4 q2 है तो देखिए a4 की value 2 है और q3 की value 6 है और q2 की value 5 है यहाँ लिखेंगे 2 into 6 plus 5 तो आजाएगा 17 ठीक है 12 और 5 17 होगे तो यहाँ पर जो है वो चोथा अभिसरक जो है वो यहाँ पर कितना आजाएगा चतूर्थ अभिसरक जो है वो आजाएगा p4 बटा q4 तो कितना आजाएगा 37 बटे 17 ठीक है इस तरह से यहाँ पर अपन फाइंड आउट है पर लेंगे अब अपन निकालेंगे p5 तो p5 आगे से आगे जो values है उनको अपन निकाल जाएगे पांचवा जो अभिसरक है पंचम अभिसरक p5 तो p5 निकालेंगे तो हो जाएगा a5 q p4 प्लस p3 यहीं होगा अब देखिए a5 की value अपने को यहाँ पर given है 9 ठीक है और p4 की value निकाली अपने 37 तो 9 into 37 प्लस p3 की value थी अपने कितने 13 ठीक है इस तरह से यहाँ पर यह value जो है वह अपने को यहाँ पर given है तो इनको जब अपन सरल करेंगे तो अपने पास आएंगे 344 पहले अपन 37 को 9 से multiply करेंगे और फि ठीक है अब अपना आगया यहाँ पर q4 q5 तो q5 जो हो जाएगा a5 q4 plus q3 यह value यहाँ पर आएगी a5 की value कितनी है यहाँ पर अपने a5 की value given है 9 और q4 है 17 और q3 है 6 तो 9 into 17 plus 6 यह value यहाँ पर आएगी तो जब अपने इसको सरल करेंगे तो अपने पास कितने आजाएंगे 109 जो है वो अपना यहाँ पर answer है 109 ठीक है सरल करने पर 109 यहाँ पर आजाएंगे sorry 109 नहीं यहाँ पर क्या आजाएगा 169 जो है वो यहाँ पर आजाएंगे 109 नहीं 169 यहाँ पर find out हो जाएगा तो देखें पांच वह अभी सरक जो होगा P5 बटा Q5 तो उसको अपन दिखेंगे 346 बाई 159 यह इसका जो पांच वह अभी सरक है वो इस तरह से अपन find out कर लेंगे अब देखें पांच वह अभी सरक के बाद वे अपन छटे अभी सरक तक value given है तो छटा अभी सरक भी AC तरह से अपने निकालेंगे अगर कोई fraction अगर अपने को given है उसके अभी सरक निकालने हैं तो सबसे पहले अगर आपन क्या करेंगे जो अपनी given fraction है उसको अपनी वीतत स्रेणी है वीतत भीन है उसके अंदर change करेंगे और फिर उसका आपन उत्रोचर अतर क्या निकालेंगे अभी सरक यहां पर find out है तो यहाँ पे जो छटा विशरक है वो देखें किया जाएगा A6 की वैल्यू, 3 गीवन है अपने को, तो यहाँ पे P6 जो होगा, वो होगा A6 से P5 प्लस P4, यह होगा, तो देखें, वैल्यू को आपने रख देते हैं, यहाँ पे, 3 इंटू, 346 प्लस 37, ठीक है, इसको अपन सरल कर लेंगे, तो इसको सरल करने पर अपने पास आएंगे, 1075, ठीक है, यह वैल्यू यहाँ पर आजाएगे, इसको गुणा करके अपन जब सरल करेंगे, तो हमने पास यहाँ आजाएगा, इसी तरह से अपन Q6 भी निकालेंगे, तो Q6 हो जाएगा, A6 है, Q5, Q4, तो यहाँ पर 3 इंटू, Q5 की वैल्यू अपने कितनी निकाली थी अभी, 159 निकाली थी, तो 159 प्लस, 37 अपने यहाँ पर आएधा 17, तो 17 रख देते हैं, तो अपने पास आएगा, 374 जो वैल्यू है, वो यहाँ पर आजाएगे, तो इसका जो, sorry, 494, यह आएगा, 494, यह वैल्यू जो है, वो यहाँ पर इस तरह से आजाएगी, तो अभी सरे क्या लिखा जाएगा, P6 बटा, Q6 तो 1075 बटा, 400 जुरान में, यह वैल्यू जो होगी, वो छटे अभी सरे के यहाँ पर डिफाइन हो जाएगी, इस तरह से आपने, जितनी अपने को, यहाँ पर वितर स्रेंड की फॉर्म में गिवन होता है, उतने यहाँ पर जो अपने अभी सरक है, वो अपने जो है, वो find out aid कर सकते हैं, तो यह था अपना आज का वीडियो, जिसमें अपने example of convergence के अंदर, आपने enrichment केषे निकालते हैं, उसको अपने डिसकुस से, क्या है की, Convergent केषे निकालते है, उसके लिए जो formula अपने कल की वीडियो में, डेस्क्रावाइब किया था, उसका यूज करते विए अपने यहां पर जो है वो कन्वर्जेंटे निकाले हैं I hope आपको समझ आया होगा आप इस वीडियो को जहां से देखेगा और कुछ भी नई समझ में आता तो मेरे साथ share कीजेगा, thank you so much